नमस्कार दर्शकों, आज का हमारी चर्चा का विषय है कि IUI procedure क्या होता है। IUI यानी कि Intrauterine insemination. बहुत सारे पेशेंट आकर कहते हैं कि डॉक्टर हमारा IUI procedure कर दीजिए, क्योंकि उन्होंने इंटरनेट में वीडियोस देखकर या गूगल सर्च से पता लगाया होता है कि IUI procedure जो है वह आईवीएफ से पहले की एक टेक्निक है, यह आईवीएफ से ज़्यादा चीपर है और इसमें जो है सक्सेस रेट के चांसेस होते हैं। तो IUI procedure आखिरकार होता क्या है? IUI procedure में हम क्या करते हैं कि हम लेडी को टैबलेट या इंजेक्शन देकर उसका एग डेवलप करते हैं और जब एग का जो फॉलिकल का जो साइज़ है वह 18 मिलीमीटर का हो जाता है तो हम उसको रप्चर करने का इंजेक्शन देते हैं और रप्चर करने के इंजेक्शन से 36 घंटे बाद हम हस्बैंड का स्पर्म सैंपल लेकर उसको वॉश करके तैयार करके लेडी की यूट्रस में इन्फ्यूज़ कर देते हैं, इंजेक्ट कर देते हैं। तो जो ये IUI procedure है, इसके सबसे पहले क्या है कि ऐसे ही नहीं कि किसी पेशेंट को IUI की ज़रूरत है या नहीं है, अपने आप नहीं डिसाइड किया जा सकता, डॉक्टर पेशेंट देखकर डिसाइड करते हैं। तो IUI की कुछ इंडिकेशंस होती हैं। इंडिकेशन यानी कि कैसे पेशेंट में IUI किया जाए जिसमें इसकी कामयाबी की हमें संभावना नज़र आती हो। तो IUI का जो प्रोसीजर है यह अनएक्सप्लेन्ड infertility में, यानी कि कोई लेडी है जिसकी शादी को एक साल दो साल हो गए हैं और उसके रेगुलर साइकिल्स हैं, हस्बैंड का टेस्ट ठीक है, ट्यूबें खुली हैं पर प्रेगनेंसी नहीं हो रही, तो एक दो साइकिल IUI के ट्राई किए जा सकते हैं to increase the chances of pregnancy. अब IUI ऐसे पेशेंट्स में जिनमें उन्हें रिलेशन बनाने में दिक्कत आ रही है या सेक्सुअल डिसफंक्शन हो रहा है, ऐसे पेशेंट में भी IUI procedure काफ़ी कामयाब है। जिसमें थोड़ा माइल्ड मेल फैक्टर है, यानी कि हस्बैंड के स्पर्म्स में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम है, काउंट या मोटिलिटी के इश्यूज हैं, ऐसे पेशेंट में भी आईवीएफ काफ़ी कामयाब होता है। डोनर स्पर्म से अगर IUI किया जाए तो ऐसे पेशेंट्स में भी IUI काफ़ी कामयाब होता है। अब इसमें क्या है कि ट्यूबें चेक हुई होनी चाहिए और ट्यूबें खुली होनी चाहिए। बार बार IUI procedure करते रहें और ट्यूबों का पता ना हो, ऐसा करना ठीक नहीं है। इसमें प्रेगनेंसी के चांसेस नहीं हैं और दो तीन साइकिल फेल होने के बाद अगर हम ट्यूबें चेक करते हैं और हमें पता चलता है कि ट्यूबें बंद हैं तो बहुत ज़्यादा डिसहार्टनिंग होती है कि हमने ये काम पहले क्यों नहीं कर लिया। तो किसी भी IUI procedure पे क्योंकि खर्चा होता है तो इसका प्री रिक्विजिट है कि इससे पहले ट्यूबें चेक कर ली जाएँ और पता हो कि हाँ हमारी ट्यूबें खुली हैं, इसी के बाद ही हम IUI procedure के लिए प्रोसीड करें। अब जो IUI procedure है ये बहुत ही माइल्ड है, इसमें कोई बहुत ज़्यादा दर्द या डिस्कम्फर्ट नहीं होती। अगर पेशेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो दो तीन स्कैन होते हैं, दो तीन विजिट होती हैं और एक सिंपल सा प्रोसीजर होता है जिसमें हम एक स्पेकुलम डालते हैं और हम स्पर्म्स जो हैं वो यूट्रस में डाल देते हैं। अब IUI के प्रोसीजर की सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि IUI के प्रोसीजर में जो सक्सेस रेट है वह पर साइकिल लिमिटेड है, यानी कि किसी भी लेडी के IUI में 15 से 20 परसेंट से ज़्यादा चांस नहीं है।
यानी कि अगर हम एक लेडी के छः IUI करेंगे तो वो एक में प्रेग्नेंट हो सकती है, या फिर अगर हम छः लेडीज़ के IUI कर रहे हैं तो उनमें से एक या मैक्सिमम दो प्रेग्नेंट हो सकती हैं। तो इसलिए ही IUI के प्रोसीजर से पहले पेशेंट की बहुत ज़्यादा काउंसलिंग हुई होनी चाहिए कि आपको इस प्रोसेस के जो है प्रोज एंड कॉन्स के बारे में पता होना चाहिए। यानी कि अगर IUI फेल हो जाता है तो कई लोग बहुत डिसहार्टन हो जाते हैं, उनके हिसाब से उन्होंने बहुत बड़ा प्रोसीजर करा लिया और उसमें बात नहीं बनी तो अब सारे द्वार बंद हो गए हैं और अब कुछ नहीं हो सकता। हमारी fertility treatment के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सबसे बेसिक ट्रीटमेंट है, बहुत ही हमारे तरफ से लो लेवल की ट्रीटमेंट है और इसमें अगर सक्सेस नहीं होती तो कोई बहुत ज़्यादा डिसहार्टनिंग होने की ज़रूरत नहीं है। इसमें आगे बढ़ा जा सकता है, आईवीएफ के प्रोसीजर में प्रोसीड किया जा सकता है। IUI के जो सक्सेस रेट है उसके बारे में आपके डॉक्टर अगर आपको अच्छे से बताते हैं कि इसके सक्सेस रेट जो लिमिटेड हैं और इसमें जो है प्रेगनेंसी के चांसेस लिमिटेड हैं, तो फिर आप जो है प्रोसीजर में जो है उसको ज़िंदा दिली से करेंगे और आपको इस चीज़ में डर नहीं लगेगा कि हाँ कहीं हमारा प्रोसीजर फेल हो गया। तो आपको पहले ही पता होगा कि हमने इसमें क्या एक्सपेक्टेशन रखनी है, तो उससे जो है प्रोसीजर के टुवर्ड्स पॉजिटिविटी बढ़ती है। अब IUI procedure जो है उसके बारे में अगर आपको कोई और क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं या अपने नज़दीकी fertility कंसल्टेंट को मिल सकते हैं IUI की एडवाइस लेने के लिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।